तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 3rd year के सेमेस्टर फिफ्थ के, यानी कि ba 5th semester के हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट question answer के बारे में। तो आज से हमारी question answer वाली सीरीज शुरू हो चुकी है। इस वीडियो में आपको क्वेश्चन भी मिलेंगे और उसका उत्तर भी मिलेगा, ठीक है। तो वीडियो को आपको कंप्लीट ज़रूर देखना है, पूरी हेल्प मिलेगी। और जो आज की इस वीडियो में आपको प्रश्न बताऊंगा, यहीं से प्रश्न लगभग लगभग पूछे जाएंगे। अभी आपको आगे पूरी जानकारी मिल जाएगी। पहले वीडियो को शुरू करते हैं। आपका वर्ष 3rd year है यानी कि तृतीय वर्ष है, सेमेस्टर आपका फिफ्थ यानी कि पांचवा पंचम सेमेस्टर, सब्जेक्ट आपका हिंदी है और ये हिंदी का फर्स्ट पेपर है। आप सभी को जानकारी होनी चाहिए कि हिं-, 5th semester में हर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे। तो हिंदी का फर्स्ट पेपर है, उससे संबंधित question answer होंगे, जिसका नाम है साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना। तो जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना पे जुड़े होंगे। और इसका पूरा पूरा सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने क-, पहले कवर करा रखा है। हर स-, हर सब्जेक्ट 8 यूनिट में डिवाइड है, ठीक है। और हर पूरे पूरे सिलेबस को मैंने पहले कवर करा रखा है। अब एक एक चैप्टर फिर क्वेश्चन में आपको कवर कराएंगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में आपको फर्स्ट यूनिट से संबंधित जितने भी आज तक 5 सालों से 6 सालों में क्वेश्चन बने हैं और पूछे जा सकते हैं, उनको मैंने कवर किया है और इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे फर्स्ट यूनिट से संबंधित होंगे, फिर आ-, आने वाले वीडियो में सेकेंड, थर्ड, इसी तरह 8 यूनिट हम कवर कराएंगे। तो आज की इस वीडियो को जो सबसे पहला प्रश्न है, इस तरह पूछा जा सकता है आपकी परीक्षा में कि भारतीय काव्य शास्त्र की परिभाषा दीजिए, यानी कि भारत का जो काव्य शास्त्र है उसकी परिभाषा देना है। इसका उत्तर लिखेंगे कि काव्य शास्त्र जो है, काव्य का मतलब हो गया रचना और शास्त्र का मतलब आप लोग विज्ञान भी कह सकते हैं, काव्य विज्ञान भी कह सकते हैं, क्योंकि भाई ए, जैसे कि आप लोग ने समाजशास्त्र सुना है तो समाजशास्त्र को समाज विज्ञान भी कहा जा सकता है, ठीक है। इसी तरह काव्य शास्त्र को काव्य विज्ञान भी कहा जा सकता है। तो ध्यान से मेन पॉइंट समझिएगा, काव्य जो होता है वो किसी कवि या फिर किसी भी लेखक के द्वारा रची गई विधाएँ होती, रचनाएँ होती हैं। तो काव्य शास्त्र काव्य यानी रचना और साहित्य का दर्शन है। काव्य शास्त्र में रचनाओं और साहित्य का दर्शन होता है तथा ये विज्ञान है। यानी कि सिंपल भाषा में बोलें तो काव्य शास्त्र जो है काव्य और साहित्य का दर्शन तथा विज्ञान है। ओके, यह काव्य कृतियों के विश्लेषण के आधार पर समय समर, समय समय पर, अ, उद्भावित सिद्धांतों की ज्ञान राशि है। काव्य शास्त्र के लिए पुराने नाम साहित्य शास्त्र तथा अलंकार शास्त्र है और साहित्य के व्यापक रचनात्मक वमंडय को समेटने पर इसे समीक्षा शास्त्र भी कहा जाने लगा। यानी कि अगर काव्य शास्त्र की सिंपल सा एकदम सही शब्दों में लिखें तो आप इतना लिख सकते हैं कि काव्य शास्त्र जो है वह काव्य और साहित्य का दर्शन तथा विज्ञान है। और काव्य शास्त्र का पुराना नाम या फिर पहले इसको साहित्य शास्त्र तथा अलंकार शास्त्र कहा जाता था और कभी-कभी इसको, आ, कुछ रचनात्मक वमंडे के कारण इसको समीक्षा शास्त्र भी कहा जाने लगा। तो आप ऐसे इसका उत्तर सिंपल सा लिख सकते हैं। बस बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय काव्य शास्त्र में दिव्य भारतीय काव्य शास्त्र की परंपरा के बारे में लिखना है, यानी कि भारतीय काव्य शास्त्र की जो परंपरा है, रीति रिवाज है, उसके बारे में लिखना है कि भारतीय काव्य शास्त्र की परंपरा कैसी थी, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। हम चाहते हैं कि आपको कुछ छूटने ना पाए, सभी आपको चीज़ें क्लियर हो जाएँ, ठीक है। तो भारतीय काव्य शास्त्र की परंपरा के बारे में जानते हैं। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि संस्कृत के काव्य शास्त्रीय उपलब्ध ग्रंथों के आधार पर, यानी कि संस्कृत के बहुत सारे ग्रंथ हैं, ठीक है, उनके आधार पर भरत मुनि को काव्य शास्त्र का प्रथम आचार्य माना जाता है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि काव्य शास्त्र का जो प्रथम आचार्य है या फिर प्रथम कवि है, लेखक है, कौन है, तो वहाँ पर आप लिखेंगे भरत मुनि जी हैं, ठीक है। तो इसी तरह लिखेंगे। उसके बाद उनका समय जो लगभग रहा है वो 400 ईसा पूर्व से 100 ईसा पूर्व के मध्य समय माना जाता है। और इस बात को और ध्यान रखेंगे, ईसा पूर्व हमेशा उल्टा चलता है और जो सन होता है वो सीधा चलता है। सन का मतलब मान लीजिए कि एग्जाम्पल को वर्ष, जैसे कि दो हज़ार दस है तो 2010 के बाद 2011 आएगा, फिर 12 आएगा, ठीक है, 13 आएगा, 14, 15, 16 ऐसे बढ़ेगा। लेकिन जो ईसा पूर्व है वो हमेशा रिवर्स में चलता है, ठीक है। वो मान लीजिए दो हज़ार, सॉरी चार सौ है तो चार सौ से दो सौ हो सकता है, दो सौ ईसा पूर्व, उसके बाद तीन सौ ईसा पूर्व, ठीक है। इसी तरह आप पीछे पीछे जा, जा सकते हैं, मतलब कि एक हज़ार ईसा पूर्व है, ठीक है, तो नौ सौ ईसा पूर्व हो जाएगा, और नौ सौ ईसा पूर्व है तो पाँच सौ ईसा पूर्व, ऐसे मतलब उल्टा चलता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो सिंपल सा इसका मतलब यही है कि संस्कृत के काव्यशास्त्रीय जो उपलब्ध ग्रंथ हैं उनके आधार पर भरत मुनि को काव्यशास्त्र का प्रथम आचार्य माना जाता है और इनका जो समय सीमा रहा है लगभग 400 ईसा पूर्व से 100 ईसा पूर्व के मध्य माना जाता है, ठीक है, भरत मुनि का। और इस परंपरा के अंतिम आचार्य पंडित राज जगन्नाथ थे, यानी कि पहले जो थे वो कवि भरत मुनि आचार्य कवि जो है भरत मुनि जी थे, और उसके अंतिम जो परंपरा रहा है काव्यशास्त्र का, उसके जो अंतिम आचार्य रहे हैं उनका नाम है पंडित राज जगन्नाथ जी। इनका समय सत्रहवीं सती सदी से है और इस प्रकार लगभग डेढ़ डेढ़ दो सौ ठीक है, सशस्त्र वर्षों तक यह काव्यशास्त्रीय साहित्य अपनी व्यापक विषय सामग्री, अपूर्व एवं तर्क सम्मत विवेचन पद्धति और गंभीर शैली के कारण नूतन मान्यताओं को प्रस्तुत करने के बल पर भारतीय वाङ्मय में अपना विशिष्ट स्थान रखता है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे भारतीय काव्यशास्त्र की परंपरा के बारे में, ठीक है।
और अगला क्वेश्चन आप लोगों को ऐसा देखने को मिल सकता है कि काव्य प्रयोजन की परिभाषा बताइए। काव्य प्रयोजन एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक्स है, इससे संबंधित आपके प्रश्न अति लघुत्तर, लघुत्तर, दीर्घ उत्तर में कोई ना कोई कोई क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। तो काव्य प्रयोजन का जो तात्पर्य है, यानी कि मतलब है काव्य का उद्देश्य, मतलब कि काव्य प्रयोजन का मतलब होता है काव्य का उद्देश्य, यानी कोई रचना है, कोई पुस्तक है, कोई कहानी है, कोई निबंध है, कोई उपन्यास है, तो उसका कोई ना कोई उद्देश्य होता है, या फिर उस चीज़ से किसी कोई ना कोई मैसेज जाता है, या फिर किसी चीज़ को इंडिकेट किया जाता है, ठीक है। भाई कोई चीज़ लिखी जाती है, फिर कोई चीज़ बनाई जाती है, तो उसका कोई ना कोई उद्देश्य होता है। तो इसी तरह काव्य प्रयोजन का मतलब होता है काव्य उद्देश्य अथवा रचना की आंतरिक प्रेरणा, मतलब कि उस रचना पे या फिर उस काव्य से हमको का, हमको क्या इंस्पिरेशन मिल रही है, हमको क्या पावर मिल रही है, क्या शक्ति मिल रही है, क्या एनर्जी मिल रही है, क्या कुछ अलग करने की फील आ रहा, क्षमता आ रही है, तो ये होता है काव्य प्रयोजन, ठीक है। इतना परिभाषा लिखेंगे। उसके बाद संस्कृत काव्य शास्त्र में किसी विषय के अध्ययन के लिए चार क्रमों का निर्धारण किया जाता है। मतलब कि जो संस्कृत काव्य शास्त्र में किसी विषय चीज़, किसी चीज़ का अध्ययन करेंगे तो उसके लिए आपको चार क्रमों का निर्धारण किया जाना चाहिए, ठीक है। उसी के आधार पर उसके बारे में अध्ययन किया जाता है। पहला है प्रयोजन, जो कि बताया ही, अधिकारी है, संबंध है और विषय युक्त है, विषय वस्तु है। इन्हीं के आधार पर आप किसी भी विषय का अध्ययन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कि इस, समुच्चय को अनुबंध चतुष्, ठीक है, चतुष्टय कहते हैं। इस अनुबंध चतुष्टय का सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्रम प्रयोजन है। इस बात को ध्यान रखेंगे, सिंपल सी परिभाषा ऐसे ही लिख देंगे, ठीक है। मेन तो यहीं तक है, ठीक है, बाकी आप आगे भी लिखना चाहें तो यहाँ तक लिख सकते हैं। अगर जिस हिसाब से प्रश्न पूछता है उस हिसाब से उत्तर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की काव्य लक्षण किसे कहते हैं, काव्य लक्षण क्या होता है, काव्य लक्षण की परिभाषा दीजिए। ऐसा प्रश्न हो सकता है क्योंकि ये सब क्वेश्चन हम अपने पिछले साल के मॉडल पेपर को देखते हुए, सिलेबस को देखते हुए मैंने खुद से तैयार किए, इसलिए आपको थोड़ा लग रहा होगा कि कैसा लिख दिया। तो ये क्वेश्चन ऐसा आ सकता है, काव्य लक्षण की परिभाषा दीजिए, काव्य लक्षण किसे कहते हैं, काव्य लक्षण के बारे में बताइए, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है। तो उत्तर लिखेंगे काव्य, लिखेंगे काव्य, उसके बाद लिखेंगे कवि के द्वारा जो कार्य संपन्न हो जाते हैं उसे काव्य कहते हैं। ध्यान से सुन लीजिए, कवि के द्वारा जो भी कार्य संपन्न किए जाते हैं या संपन्न हो उसे हम काव्य कहते हैं। ध्यान सुन लीजिए, कवि यानी जो लेखक होता है वो कोई कार्य करता है, कार्य का मतलब ज़्यादातर रचना ही रचता है, और जब उसका कार्य प्रस्तुत मतलब कि कंप्लीट हो जाता है तो उस चीज़ को काव्य कहा जाता है, यानी कि रचना कहा जाता है। और इसके जो लक्षण है, किसी वस्तु अथवा विषय के असाधारण अर्थात विशेष धर्म के विषय में कथन करना उसका लक्षण कहलाता है। तो कोई वस्तु है अथवा उसका विषय है, उसका जो असाधारण अर्थात किसी धर्म, किसी विशेष धर्म के विषय में कथन करना या फिर कोई बात कहना, ठीक है, किसी चीज़ की पुष्टि करना, कथन कहना, उसका वो लक्षण कहलाता है। काव्य शब्द की उत्पत्ति काव्य शब्द के कवि में प्रत्यय के योग से बना है, जिसका अर्थ होता है कवि का कार्य या फिर कर्म। यानी कि जो आपका एक काव्य है इसका मतलब होता है किसी भी कवि का कार्य अथवा कर्म, ठीक है। सिंपल सी परिभाषा ऐसे लिखेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, काव्य लक्षण के बारे में ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि काव्य हेतु क्या है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। काव्य हेतु के बारे में जानते हैं। उत्तर लिखेंगे, काव्य हेतु किसी कवि की वह शक्ति है, वह पावर है जिससे वह काव्य रचना में समर्थ होता है। मतलब कि काव्य हेतु जो है वो किसी भी कवि, चाहे तुलसीदास हो, चाहे रहीम दास जी हो, चाहे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हो, चाहे महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हो, तुलसीदास, कबीर दास, रहीम दास, जितने भी बिहारी, जितने भी कवि हैं, ठीक है, ध्यान सुनेंगे, जितने भी कवि हैं उनकी शक्ति होती है, उनकी ऐसी शक्ति होती है या फिर वह शक्ति होती है जिससे वो, जिससे वह काव्य रचना में समर्थ होता, मतलब कि वो जो रचनाएं रचता है, ठीक है, यानी कि जो कविताएं लिखता है, जो कहानी लिखता है, उसमें वो पूरी तरह समर्थ रहता है, पूरी तरह योग्य रहता है, पूरी तरह उस चीज़ को करने में सक्षम रहता है। तो सिंपल सी परिभाषा, काव्य हेतु किसी भी कवि की वह शक्ति या फिर वह पावर है जिससे वह काव्य रचना करने में समर्थ होता है। इसके अंतर्गत काव्य सृजन की विविध प्रक्रियाओं का विवेचन किया जाता है। मतलब कि इसके अंतर्गत जो काव्य रचना रची जाती हैं उस चीज़ की बहुत सारी अलग तरीके की प्रक्रियाएं होती हैं, उस चीज़ के बारे में बताया जाता है। काव्य हेतु में हेतु का अर्थ कारण होता है। ध्यान सुन लीजिएगा, काव्य हेतु जो है शब्द, इसमें काव्य का मतलब तो रचना हो गया, ठीक है, ये कवि का कार्य हो गया या फिर काव्य के कर्म हो गए, लेकिन हेतु का जो अर्थ है वो कारण होता है। अतः इससे काव्य रचना का कारण भी कह सकते हैं। काव्य हेतु को काव्य कारण कहने की भी परंपरा रही है, क्योंकि हेतु का मतलब इसमें कारण से लगाया गया है, तो काव्य हेतु को काव्य कारण कहने की परंपरा रही है, ठीक है। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी है, इसको इस तरह तैयार करेंगे, ध्यान रखेंगे। अब क्वेश्चन है कि काव्य हेतु तो जान लिया, काव्य हेतु के प्रकार बताइए, यानी कि काव्य के कारण के प्रकार बताइए, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, मुख्यतः काव्य के तीन तीन हेतु माने गए हैं। पहला है प्रतिभा, और दूसरा है व्युत्पत्ति जिसको निपुणता बोला गया है, और तीसरा है अभ्यास। तो ध्यान रखेंगे काव्य हेतु के तीन प्रकार हैं, प्रतिभा और व्युत्पत्ति यानी कि निपुणता और अभ्यास। ओके, इसी प्रकार लिखेंगे, बाकी और डिटेल इसमें नीचे लिखा गया, आप पढ़ लीजिएगा, लेकिन मेन तीन था तो मैंने तीन आपको बता दिया। अगला क्वेश्चन है कि काव्य का स्वरूप बताइए, तो काव्य के स्वरूप के बारे में क्वेश्चन हो सकता है। तो ध्यान सुनेंगे, कविता यानी कि काव्य, कविता काव्य के वास्तविक स्वरूप को समझने के लिए हम इसे दो उपशीर्षकों या फिर दो उपशीर्षक को बाह्य स्वरूप और आंतरिक स्वरूप में विभक्त कर सकते हैं। तो काव्य स्वरूप को समझने के लिए इसको दो भागों में यानी कि दो उपशीर्षकों में डिवाइड किया गया है। पहला है बाह्य स्वरूप और दूसरा है आंतरिक स्वरूप, ठीक है। तो ध्यान से पहले बाह्य स्वरूप जानेंगे फिर आंतरिक स्वरूप जानेंगे। तो ध्यान सुनेंगे, बाह्य स्वरूप में कविता के बाह्य स्वरूप के अंतर्गत निम्नलिखित छह तत्वों का समावेश किया गया है, जिसमें से जानते हैं कौन कौन से हैं, ठीक है।
छह तत्व इसमें मैंने इंक्लूड की नहीं किया है, जो कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कवर करा दूंगा, तो इसमें तत्व इंक्लूड नहीं किया था, ठीक है। लेकिन इतना जान लीजिए कि बाह्य कविता के बाह्य स्वरूप के अंतर्गत छः तत्वों का समावेश किया गया है, ठीक है। अभी मैं आपको टाइम नहीं, नहीं तो वरना अभी बता देता, लेकिन मैं किसी वीडियो में कवर करा दूंगा, ठीक है। ओके, उसके बाद आ जाएगा आंतरिक स्वरूप। आंतरिक स्वरूप में आपको कविता के आंतरिक तत्व के माध्यम से ही कविता की आत्मा को समझा जा सकता है। मतलब कविता के जो आंतरिक तत्व होते हैं उन्हीं की माध्यम से ही जो कविता होती है, जो रचना होती है, उसकी आत्मा को समझा जा सकता है। ध्यान सुनिए, ठीक है। वस्तुतः गद्य और पद्य में अंतर उनकी बाहरी रूप के कारण नहीं होता, वरन यह भेद उनकी आत्मा में भिन्नता के कारण होता है। जो गद्य और पद्य है उसमें जो अंतर है वो बाहरी स्वरूप के कारण नहीं होता, यानी कि बाहरी स्वरूप के कारण नहीं होता, उसमें जो अंतर होता है वो उनकी आत्मा में भिन्नता के कारण होता है, ठीक है। गद्य और पद्य में अंतर, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर, ठीक है, कि अंतिम स्वरूप क्या है, आंतरिक स्वरूप क्या है। ओके, पॉइंट यहाँ पर है जो काव्य की आत्मा है वो रीति है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन कभी कभी आ जाता है ऐसे कि काव्य की आत्मा बताइए, तो वहाँ पर लिख देंगे काव्य की आत्मा रीति है, ठीक है। ओके, चलिए आज की इस वीडियो में बस पूरा का पूरा यूनिट मैंने कवर करा दिया, ठीक है। इसी जो फर्स्ट यूनिट है इसमें जो क्वेश्चन आएंगे इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा। जितने भी प्रश्न बनेंगे फर्स्ट यूनिट में वो जो जो मैंने बनने मतलब कि बन सकते हैं जो पिछले वर्षों में पूछे गए वो मैंने आपको कवर करा दिया, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में सेकेंड यूनिट कवर करा देंगे, इसी तरह सारे यूनिट कवर करा देंगे तो आपकी विधिवत तैयारी हो जाएगी। अगर आपको पूरी पूरी question answer की पीडीएफ चाहिए तो Telegram व्हाट्सअप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, उससे ज्वाइन होकर आप मैसेज कर दीजिएगा, आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।